ये क्या आपका फंक्शन है भाई, एक फंक्शन है जिसमें हमने देखो क्या देखना है, range of this function, only range ही बतानी है यहाँ पे क्या होने वाला है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बता देंगे भाई क्या ही। तो चलो भाई स्टार्ट करो अपना काम। तो पहला वाला क्वेश्चन देखो, पहले वाले क्वेश्चन में आपको फंक्शन तो आपको अच्छे तरीके से दिया। देखो एक्स के ऊपर क्या कंडीशन है बड़े, यानी कि एक्स को ग्रेटर देन जीरो बोला है, यानी जीरो भी नहीं है अपने पास तो, यानी ग्रेटर देन जीरो का मतलब हो गया कि इसमें एक्स से ग्रेटर देन यानी कि जीरो से बड़ी वाली वैल्यू जो भी हो वो रखो आप तो, ठीक है, रखते हैं भाई क्या बोल रहा है, देखते क्या है। तो यहाँ से देखो भाई कि क्या है कि पहले मैं क्या करता हूँ, एक्स की वैल्यू रखता हूँ क्या, पॉइंट जीरो पॉइंट वन, तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आती है, two minus three zero one, तो यहाँ से क्या आएगा two into zero point three, तो यहाँ से आपके लिए क्या वैल्यू आई, तो इसमें से गया तो थ्री, तो वन पॉइंट सेवन बचा। फिर जैसे आपने इसको देखो टू दिया तो y इक्वल टू कितना आएगा टू और थ्री इंटू जीरो पॉइंट टू, यहाँ से कितना आया सिक्स आया, y इक्वल टू टू माइनस का point point six, y equal to one four यहाँ तक, ठीक है। इसी में x इक्वल टू थ्री, अब देखो थोड़ी वैल्यू बढ़ा देता हूँ मैं, अब क्या है, अब यहाँ पे तो नहीं खेलेंगे, यहाँ पे अब खेलेंगे वन पे, देखो y, और ये सारी वैल्यूज क्या आ रही हैं आपको पता है, तो टू आ रही है, टू माइनस थ्री ये सही है, पॉइंट वन, तो यहाँ से आएगा ज़ीरो से टू, हाँ ठीक है, चलो ठीक है कोई बात नहीं। यहाँ से देखने पे देखो y, y equal to two minus का थ्री इंटू वन, अब देखो कि y की क्या वैल्यू आई, माइनस का वन, यहाँ तक ठीक है। अब दूसरा, यदि आप x की वैल्यू टू रखोगे तो देखो कि क्या आएगा, two minus three into two, यहाँ से देखो y की वैल्यू कितनी आई, माइनस का फोर, ठीक है। इसी में अब आगे देखो फंक्शन की वैल्यूज में लिखता जा रहा हूँ, तो यहाँ पे देखो x की वैल्यू आप कितनी भी रखो, यहाँ पे थ्री रखोगे तो y आपके लिए टू इंटू माइनस का थ्री इंटू थ्री, तो y इक्वल टू टू माइनस का नाइन, तो ये आएगा माइनस का सेवन, ये यहाँ तक क्लियर। अब देखो यहाँ से एक क्या बन जाती है, इनका एक ड्रॉ बना लो यहाँ से आप, तो जिससे आपको क्लियर हो कि हम क्या कर रहे हैं।
देखो जैसे ही आपने x की वैल्यू क्या रखी 0.1, तो आपके लिए देखो y की वैल्यू क्या आई 1.7। जैसे आपने x की वैल्यू देखो क्या रखी 0.2, तो यहाँ पे आई आपकी वैल्यू आई 1.4, 1.4। जैसे आपने x इक्वल टू वन रखा, वन रखते आपके लिए y इक्वल टू कितना है माइनस का वन। जैसे आपने x इक्वल टू क्या रखा टू रखा, तो y इक्वल टू कितना है माइनस का फोर। जैसे आपने x इक्वल टू कितना रखा थ्री रखा, तो y की वैल्यू आई माइनस का सेवन। तो इस तरीके से देखो आप हम देखो कितने नेगेटिव में जा रहे हैं, यानी कि वैल्यू अपनी देखो रेंज क्या जा रही है, ऐसे ऐसे जाएंगे, x की वैल्यू देखो इनफाइनाइट तक लेके जाएंगे तो y की वैल्यू क्या आएगी माइनस इनफाइनाइट। समझ में आई बात है? तो माइनस इनफाइनाइट तक वैल्यू जा रही है। अब देखो कि कहाँ, अब अपनी रेंज का मीन, अब देखो रेंज में क्या है अपने पास x की वैल्यू आप जीरो तो नहीं है लेकिन जीरो रख के देख लो, यानी कि हमारे पास अपने डोमेन में जीरो है नहीं, लेकिन y कितना आ रहा है टू, हमें इसको शामिल नहीं करना है, लेकिन टू से देखो सारी की सारी वैल्यू नीचे ही है। इसका मतलब जब भी हम अब क्या लिखेंगे यहाँ से जो अपने पास देखिए टेबल है वो from table, from table we find the range of function. देखो x की वैल्यू जैसे हमारी देखो x की वैल्यू जीरो है तो उस पे देखो क्या आएगी, यहाँ पे टू है, टू को तो शामिल करेंगे नहीं, ठीक है, क्योंकि अपने x ही अपने हाथ में नहीं है तो टू को कैसे हाथ में ले लेंगे भाई, कंट्रोल में तो होना चाहिए ना, क्योंकि यहाँ पे इसने x को ग्रेटर देन जीरो, बट हमने तो एक ऐसे ही एक्सपेरिमेंट करने के लिए लिया। अब ये जो वैल्यू है ना आप इसको बहुत ही माइनर भी लिख सकते हो, कैसे, देखो यहाँ पे जो x है हम इसके जीरो के बहुत ही करीब जाना चाह रहे हैं, है ना, तो देखो कितना करीब जा सकते हो आप, देखो एक बार, यानी आप x वैल्यू क्या रखो, बहुत ही करीब से रखो x वैल्यू ये, ठीक है, तो आप देखो टू के करीब कितना पहुंच पाओगे। तो यहाँ से यदि आप क्या रखोगे, यहाँ पे देखो यहाँ पे आप क्या रख रहे हो x की वैल्यू zero point zero zero one, क्योंकि जीरो से बड़ी, और यहाँ से देखो तो टू माइनस का three into zero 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 और वन। अब यहाँ से क्या आएगा टू माइनस का जीरो जीरो और ये थ्री। अब यहाँ पे एंड में क्या आएगा वन पॉइंट नाइन नाइन और सेवन आएगा। ये देखो हम कितने करीब पहुंच चुके हैं, यानी टू के।
देखो टू के यहाँ पे देखोगे तो y की वैल्यू देखो कितनी आई है वन पॉइंट नाइन नाइन। लेकिन कभी भी हम अपनी लाइफ में भी कभी दो के करीब जा ही नहीं पाएंगे। दो के दो के ऊपर जाने के लिए आपको क्या चाहिए, जीरो, लेकिन जीरो आपके हाथ में नहीं है। इसका मतलब मैंने यहाँ पे टू के ऊपर क्या कर दिया, अपना क्लोज ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट लगा दिया, क्योंकि एक्स ही अपने हाथ में नहीं है। इसका मतलब यदि आप एक्स इक्वल टू टू करते हो जो कि अपने हाथ में नहीं है, तो वाई भी अपने हाथ में नहीं होगा, जो कि यहाँ पे क्या होगा, ओपन ये लगेगा। तो इसलिए मैंने ओपन लिखा और नेगेटिव में जा ही रहे हैं हम, तो ये इसकी रेंज आ गई भाई, ठीक है। सेकंड में देखो भाई, सेकंड में सेकंड में फंक्शन देखिएगा, x is the real number, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है, x सेकंड में देखो y इक्वल टू आपको दिया हुआ x स्क्वायर प्लस का टू है, जिसमें x बिलोंग कर रहा है रियल नंबर में से, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ से आपको क्लियर हो जाना चाहिए x की वैल्यू क्या है जी। तो यहाँ से देखो टेबल ही बना लेते हैं डायरेक्ट ही, ठीक है। ये यहाँ पे देखो x, अब देखो x तो यहाँ पे आएगा ये आपका, यहाँ पे x आएगा, यहाँ पे y इक्वल टू क्या आएगा, x स्क्वायर प्लस का टू आएगा। अब देखो यहाँ पे x अपना रियल नंबर में से है, ये, ठीक है। यहाँ पे अब देखो क्या करते हैं, यहाँ पे रेंज फाइंड आउट करनी है और x अपना रियल है, इसका मतलब यहाँ से जीरो दे दो, यहाँ से देखो जीरो दो, फिर देखो यहाँ पे वन पॉइंट माइनस का दो, माइनस का जीरो पॉइंट दो दे दो, फिर वन दे दो माइनस का, फिर टू पॉइंट या वन पॉइंट फाइव दे दो, और यहाँ पे माइनस का टू दे दो, फिर आप क्या देना चाहोगे, यहाँ पे थ्री दे दो, यहाँ पे माइनस, और इस तरीके से हम इनफाइनाइट तक जा रहे हैं। यहाँ पे वन, देखो यहाँ पे भी आप देखो ना zero point one, zero point two, फिर वन दे दो, फिर टू, वन पॉइंट फाइव और यहाँ पे टू, फिर यहाँ से फाइव, यानी जितना देना चाहो उतना दे दो। फिर देखना कि क्या आएगा यहाँ से। आपने देखो जीरो से वन से कितना सारा रियल नंबर ले लिया यहाँ पे, और नीचे भी क्या है आप इनफाइनाइट तक ही जा रहे हो और ऊपर भी माइनस इनफाइनाइट तक ही जाते रहोगे, ठीक है। और यहाँ से देखो अब यहाँ पे जीरो रखते ही आपके लिए टू, यहाँ पे जीरो यानी वन, तो यहाँ से देखो इसका कितना आएगा भाई, जैसे आप एक्स स्क्वायर क्या रखोगे जीरो पॉइंट वन, तो y इक्वल टू क्या आएगा जीरो पॉइंट जीरो वन प्लस का टू, तो आपके लिए यहाँ पे वैल्यू आएगी, यहाँ पे आएगी टू पॉइंट जीरो वन। जैसे आप इसके ऊपर लगाओगे तो यहाँ पे आएगा टू पॉइंट जीरो फोर, यहाँ पे वन लिखते ही आपके लिए आएगा थ्री, जैसे वन पॉइंट फाइव लिखोगे वन पॉइंट फाइव का आता है टू पॉइंट टू फाइव और प्लस में कितना आएगा आपको कितना ऐड करना पड़ेगा वन, तो यहाँ पे आएगा थ्री पॉइंट टू फाइव, फिर यहाँ पे टू आया तो टू का आएगा फोर, फोर का क्या हो गया फाइव, फाइव का क्या होगा कि ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में वन टू एड होगा ना, यहाँ पे, यहाँ पे टू एड होगा ना, तो ये फोर पॉइंट टू होगा और यहाँ से कितना आएगा फोर, तो सिक्स पॉइंट टू फाइव होगा। और यहाँ से रुकिए रुकिए ओनली यहाँ पे सिक्स होगा, फिर ट्वेंटी फाइव का क्या होगा ट्वेंटी सेवन। देखो यहाँ से देखने पे यही बातें क्लियर होंगी। देखिए आगे भी देखोगे तो वही टू पॉइंट, क्योंकि एक्स स्क्वायर तो स्क्वायर को तो वो पॉजिटिव बना देगा, और यहाँ से देखोगे तो फोर पॉइंट, यहाँ पे टू पॉइंट का मतलब हो गया टू यानी कि, और यहाँ से आएगा कितना आएगा टू पॉइंट टू फोर, यहाँ से आ जाएगा कितना टू प्लस का वन, तो यहाँ से थ्री आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा कितना, इस तरीके से वैल्यू। अब वैल्यू आप देखोगे तो देखो टू से तो बड़ी है लेकिन टू से नीचे कोई भी नहीं है, और टू क्या आपके एग्जैक्ट आ रहा है जीरो रखने पे टू, इसका मतलब क्लियर है कि फ्रॉम द डायग्राम देखो यानी कि यहाँ से फ्रॉम टेबल क्लियर दैट यहाँ से जो आपकी रेंज होगी वो क्या होगी भाई, रेंज है वो क्या होगी, यहाँ से टू से लेके ये इनफाइनाइट, ये इसका एक तो आपको करने का तरीका ये है, बट आप ये चाहो तो आपको पता है कि ये देखो क्या देख सकते हो भाई, एक्स स्क्वायर है, आपको पता है एक्स स्क्वायर क्या होता है, हमेशा ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होता है। फिर इसमें आप क्या कर दो, क्या कर दो एक्स स्क्वायर में दोनों तरफ ऐड कर दो, ऐड यानी पॉजिटिव, यानी ऐड करने पे साइन ऑफ इनइक्वलिटी चेंज नहीं होती है। तो यहाँ से देखो आपका ये क्या हुआ फंक्शन बना, ये क्या था y, और y आपका क्या हो गया ग्रेटर देन टू, इसका मतलब y की वैल्यू देखो टू से लेके यहाँ से इनफाइनाइट, मैंने यहाँ पे ये लिखी जो कि हमने ग्रा एक तो वैल्यूज से देखा, एक इस तरीके से देखा। अब इसी में लास्ट जो क्वेश्चन है वो देखिएगा, इसका थर्ड वाला y इक्वल टू एक्स है, ठीक है, ये ना y इक्वल टू एक्स, अरे ये y इक्वल टू एक्स है, x किस में बिलोंग कर रहा है, रियल नंबर में। ये तो आपका आइडेंटिटी फंक्शन हो गया भाई। आइडेंटिटी फंक्शन का ग्राफ जानते हो भाई, ये तो है, ये आपका आइडेंटिटी फंक्शन है, और आइडेंटिटी फंक्शन में ये आपका प्लस इनफाइनाइट होता है, ये माइनस होता है, ये प्लस होता है, ये माइनस होता है, ये आपका जीरो कोमा जीरो है, ये आपका y इक्वल टू एक्स है। तो इसका मतलब यहाँ पे वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे टू माइनस थ्री, तो क्या होता है यहाँ पे ये, तो यहाँ से तो देखो ये पूरा का पूरा ही आ रहा है, y भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, इसका मतलब यहाँ पे रेंज, क्योंकि कि यह क्या होगा, वी नो दैट कि ये जो फंक्शन है, this function is identity function, then range is also, range क्या होगी, तो यहाँ से जो रेंज है वो आपके लिए क्या होगी, आर। ये।